नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल और चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं force and laws of motion, जो चैप्टर नंबर 8 है class 9 science का, इसका दूसरा पार्ट। और इस वाले पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे Balanced and Unbalanced Force को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्स क्या होता है, इसको समझने से पहले हम लोग डायरेक्टली एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग करेंगे क्या कि एक ब्लॉक लेंगे, जैसा कि आप ये फिगर में देख सकते हैं, ठीक है। इसको दोनों तरफ से स्ट्रिंग से बांधेंगे और उसको फिर दोनों तरफ से फोर्स लगाएंगे, ठीक है। तो इससे आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर होगा कि बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्स कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले मैं सेटअप रेडी कर लेता हूँ। सामने एक बॉक्स है, ठीक है। इसके ऊपर मैंने एक वुडन ब्लॉक रखा और उसको दोनों साइड से स्ट्रिंग से, धागे से बांध लिया। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि वुडन ब्लॉक लेना है और उसको हॉरिजॉन्टल टेबल पे रख के आप दोनों साइड से स्ट्रिंग से उसको बांध लेना। दो अपोजिट फेस होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने दोनों अपोजिट फेस पे पिन की मदद से यहाँ पे दोनों को बांध लिया, ओके। अब यहाँ केस वन में क्या, पहला केस क्या कहता है, if we apply force by pulling the string x, किसी एक को एक्स मान लेते हैं, किसी एक को वाई मान मान लेते हैं, इसको एक्स मान लेते हैं, इसको वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो अब इसमें बोल रहा है कि अगर हम लोग फोर्स अप्लाई करते हैं सिर्फ एक्स पे तो क्या होगा, ओके। तो अब देखिए मैंने सिर्फ इस वाले पे फोर्स अप्लाई कर इसको छोड़ देता हूं, तो देखिए इसको खींच रहा हूं, ठीक है। तो ये आप लेफ्ट साइड में, इस साइड में, जिस साइड में एक्स है उस साइड में ये खसकने लग रहा है, ओके। अब मैं इसके बाद सेकंड केस कहता है कि इसमें क्या करना है कि वाई साइड में, जो ये वाई वाला साइड है, ये एक्स साइड था, ये वाई साइड है, तो वाई वाले साइड में अगर इसको फोर्स लगाएंगे तो क्या होता है, लेफ्ट वाले को मतलब कि एक्स वाले को छोड़ देते हैं बिल्कुल। तो आप देखिए ये वाला इसके साइड घसक रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे थर्ड केस में क्या कर रहा है, if block is if block is pulled by both the side with equal forces, दोनों साइड से बॉक्स को खींचना है जो कि दोनों इक्वल साइड होना, इक्वल फोर्स होना चाहिए। तो चलिए अब दोनों स्ट्रिंग को मैंने पकड़ लेता हूं और दोनों साइड से खींच रहा हूं जो कि दोनों इक्वल फोर्स में लगा रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे तो आप फोर्स देख नहीं सकते और वैसे ही फोर्स को देखा नहीं सकता, लेकिन मैं आप मान के चलिए मैं दोनों साइड से बराबर फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये अपना पोजीशन बिल्कुल भी नहीं चेंज कर रहा है, ठीक है। अब थर्ड केस में फोर्थ केस में लेता हूं, यहाँ पे दोनों साइड से फोर्स लगाना है लेकिन अनइक्वल फोर्स लगाना है, ठीक है। तो ये जो एक्स था यहाँ पे मैं थोड़ा ज्यादा फोर्स लगाऊंगा और जो वाई है यहाँ पे मैं थोड़ा सा कम फोर्स लगाऊंगा। तो अब देखते हैं क्या होता है। अभी मैं दोनों पे इक्वल फोर्स लगा रहा हूं, अब यहाँ पे देखिए मैं एक्स की तरफ ज्यादा फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है। तो ये धीरे धीरे एक्स की तरफ ये बॉक्स घसकने जा रहा है, ठीक है। तो यही है पूरा बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्स का एक्सप्लेनेशन। जब क्या हुआ था, जब बॉक्स को मैंने एक जगह पर रखे हुए था वुडन ब्लॉक को, इसको मैंने एक्स साइड से खींचा, ठीक है। तो इसमें एक्स साइड से फोर्स लगा, वो एक्स के तरफ चला गया। अब की बार क्या कहा, सेकंड केस में वाई में खींचा तो वाई की तरफ, फिर दोनों तरफ बैलेंस लगाया तो बिल्कुल भी चेंज नहीं किया। फिर जो चौथा केस में था लेफ्ट जो एक्स साइड है वहां पे मैंने ज्यादा फोर्स लगाया और जो वाई साइड है उसमें मैंने बहुत ही कम फोर्स लगाया कंपैरिजन टू एक्स। फोर्स वहां पे भी लगा रहा था लेकिन वहां पे कंपैरिजन टू एक्स कम फोर्स लगा, इसलिए वो एक्स की तरफ धीरे धीरे खसकने लगा, ठीक है। तो कभी भी किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर मोशन होता है तो वो अनबैलेंस्ड फोर्स के कारण हो रहा है। देखिए फर्स्ट केस में, सेकंड केस में और फोर्थ केस में मोशन हुआ था इस ब्लॉक में। क्यों हुआ था? क्योंकि उस हर समय अनबैलेंस्ड फोर्स वर्क कर रहा था। कैसे? दोनों साइड से हर एक ऑब्जेक्ट में अगर इक्वल फोर्स लग रहा है उसके अपोजिट अपोजिट फेसेस में, तो वो ऑब्जेक्ट कभी भी मूव नहीं करने वाली, ठीक है। लेकिन जब भी उसमें अनबैलेंस्ड फोर्स लगेगा तभी ऑब्जेक्ट में मोशन होगा, ठीक है। तो फर्स्ट केस में मैंने क्या किया था, एक साइड से तो फोर्स ही नहीं लगाया, एक साइड से खींचा तो वो घसकने लगा। फिर सेकंड केस में भी अपोजिट साइड से खींचा तो भी घसकने लगा। और थर्ड केस में जो था वो दोनों साइड से बराबर फोर्स लगा। देखिए आप यहाँ पे मैं फिर से करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे यहाँ पे ऑब्जेक्ट बिल्कुल नहीं मूव करेगा क्योंकि दोनों साइड से बैलेंस्ड फोर्स लग रहा है। वहीं फोर्थ केस में अनइक्वल फोर्स लगा दिया तो फिर जिस तरफ ज्यादा फोर्स था उस तरफ मोशन हो गया। तो यही है पूरा बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्स का पूरा कंसेप्ट कि अगर जहां पे भी अनबैलेंस्ड फोर्स होगा, ठीक है, यहाँ पे फोर्स में डिफरेंस हो गया अपोजिट एंड से, तो वहां पे ऑब्जेक्ट में मोशन होगा। अब यहाँ पे हम लोग कंसेप्ट समझते हैं Friction Force का। इसी ब्लॉक से समझ लेंगे Friction Force कैसे काम करता है। पहले फिगर को समझते हैं। यहाँ पे पहले फिगर में आप देख सकते हैं कुछ बच्चे हैं, एक बॉक्स को हल्का सा फोर्स लगा रहे हैं, बॉक्स काफी भारी है, ओके, मान के चलते हैं थोड़ा बॉक्स भारी है, तो यहाँ पे फोर्स लगा रहे हैं, ये बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। सेकंड केस में खैर केस में होता है कि थोड़ा और जोर लगा दिया तो भी नहीं हिलता है, लेकिन थर्ड केस में बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली इसमें फोर्स लगाने पे ये बॉक्स मूव करने लग रहा है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? आप यहाँ पे भी देखिए, इसमें मैं प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा रहा हूँ। जैसे ये बॉक्स है, ऑब्वियस सी बात है काफी हल्का है, उतना भी तो भारी नहीं है, लेकिन मैं बहुत ही हल्का लाइट फोर्स लगा के दिखाता हूँ। भले ये बहुत ही हाइट फोर्स लगा, मैं यहाँ पे फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये फोर्स नहीं लगा रहा हूँ, बस टच किया हूँ, फोर्स हल्का सा लगा रहा हूँ, लेकिन ये मूव नहीं कर रहा है। थोड़ा और फोर्स लगाने के बाद ये धीरे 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 इस डायरेक्शन में मूव करने लगा, ठीक है। तो शुरुआत में भी तो मैंने फोर्स लगा रहा था, फिर भी नहीं मूव किया, ये क्यों हुआ? ठीक है, कोई तो ऐसा फोर्स था जो हमारे उंगली के द्वारा जहां पे फोर्स लग रहा है इसको अपोज कर रहा था, ठीक है, और वो अपोज कहां से कर रहा था? इस ऑब्जेक्ट और ये जो सरफेस है इसके बीच में लगने वाला Friction Force, ठीक है, ये इस ऑब्जेक्ट के मूवमेंट को रोक रहा था, ठीक है। मैं इस डायरेक्शन में अगर फोर्स लगा रहा हूं तो Friction Force अपोजिट इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो ये इसको बैलेंस्ड कर रहा था। जब तक Friction Force को मेरा जो उंगली के द्वारा फोर्स लगाया, जब तक उसको बराबर हुआ, बैलेंस करते रहा, तब तक तो ऑब्जेक्ट नहीं हिला। लेकिन Friction Force से मैंने जब ज्यादा फोर्स लगाना शुरू कर दिया तो ये ऑब्जेक्ट अपने पोजीशन चेंज करने लगा। तो यही होता है पूरा Friction Force का कंसेप्ट, जिसको यहाँ पे फोटो में भी बताया गया कि शुरुआत में फोर्स लगाया गया बच्चों के द्वारा तो वो नहीं बढ़ा, लेकिन थोड़ा और ज्यादा प्रेशर लगाने पे लास्ट केस में जो सी केस है इसमें मूव करना। और यहाँ पे जो डायरेक्शन दिखाया जा रहा है, ये वाला डायरेक्शन, ये दिखाया जा रहा है जो चिल्ड्रन है उनके द्वारा फोर्स लगा हुआ, और ये जो नीचे में जो डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन, ये Friction Force को दर्शा रहा है, ठीक है। तो किसी भी दो ऑब्जेक्ट में अगर वो किसी ऑब्जेक्ट के कॉन्टेक्ट में है तो वहां पे Friction Force लगेगी। अब Friction Force बहुत ही वास्ट टॉपिक है, ठीक है, ये हर जगह हम अगर चलते हैं कहीं पे वॉक कर रहे हैं तो हम अपने जो पैर और जो जमीन है उसके बीच में जो फोर्स लग रही है वो भी Friction force. अगर Friction force नहीं हो तो हम लोग चल भी नहीं पाएंगे, क्योंकि हम लोग अपने बैक में फोर्स लगाते हैं और friction के कारण, जिसके कारण ऑब्जेक्ट मूव हो पाते हैं। अब Friction force को और में डिटेल में समझने के लिए हम लोग एक बाईसाइकिल का एग्जाम्पल लगाते हैं, लेते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बाईसाइकिल तो हम सबने चलाया, तो बाईसाइकिल जब चलाते हैं तो उसकी जब तक पैडलिंग को हम लोग पैडल करते रहते हैं, ठीक है, तो वो बाईसाइकिल आगे बढ़ते रहती है, ठीक है, वो एक फोर एक स्पीड को मेंटेन रखती है। लेकिन अगर क्या होगा, अगर हम लोग पैडलिंग करना बंद हो गए तो थोड़ा देर तक जितना उसकी स्पीड है थोड़ी थोड़ी चलेगी, उसके बाद वो धीरे धीरे जाकर के रुक जाती है, ठीक है। ऐसा तो होता है, मैंने हम हम लोग सबने देखा है। ऐसा क्यों हो रहा है? जब हमने फोर्स लगाया, पैडलिंग करते जा रहे थे, ठीक है, तो हमारे पैर के द्वारा फोर्स लग रहा था और वो पहिए पे ट्रांसफर हो रहा था, इस कारण हमारे हमें वो खींचते जा रहा था, बाइसाइकिल आगे बढ़ रही थी। लेकिन अगर हम लोगों ने फोर्स लगाना जैसे ही बंद किया तो Friction force तो वर्क कर ही रहा है। Friction force जो चक्के पे लग रहा है, जो उसके व्हील है, बाइसाइकिल के व्हील है, उस पे जो लग रहा है वो तो वर्क कर रहा है, और वो धीरे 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 उसमें स्लोली स्लोली फोर्स लग रहा है, तो वो धीरे धीरे उस बाइसाइकिल को धीरे धीरे आगे जाके रोक देगी। अगर हमें साइकिल की स्पीड को मेंटेन करना है तो जिस स्पीड, मान लें कि पाँच के स्पीड में, पाँच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर हम लोग साइकिल चला रहे हैं, अगर हमको उसका स्पीड को मेंटेन रखना है तो जितना Friction force लग रहा है उतना ही फोर्स लगभग लगभग हमें अपने पैर के द्वारा लगाना पड़ेगा पैडल पे, तभी तो हम उस फोर्स को काउंटर कर पाएंगे और अपने स्पीड को मेंटेन रख पाएंगे। और हमें अगर काफ़ी, जैसे स्टार्टिंग में अगर हम लोग साइकिल को स्टार्ट करते हैं, मतलब कि रुका हुआ उसे, तो काफ़ी ज़्यादा पैर पे प्रेशर पड़ता है, तो वो इसलिए पड़ता है, वहां पे तो बिल्कुल भी मोशन नहीं है उस ऑप्शन पे, तो वो जो friction है उसको ओवरकम करना है, साथ ही पूरे बाइसाइकिल को अपना एक पार्टिकुलर एक स्पीड देना है, तो उस कारण से वहां पे हमें फोर्स लगाना पड़ता है, जो कि स्टार्टिंग में थोड़ा सा ज्यादा फोर्स लगता है। तो बाइसाइकिल के एग्जाम्पल से हम लोग Friction force को समझ सकते हैं अच्छे से। यहाँ पे तो हम लोगों ने समझा बाइसाइकिल वाला एग्जाम्पल। अब हम लोग समझते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी में है, ठीक है, तो उसमें अनबैलेंस फोर्स लगाने की जरूरत है, तो आंसर इसका आता है नहीं। जैसे कि अगर सैटेलाइट, अगर जहां पे हम लोग बात करें साइकिल की, तो वहां पे हमें तो कंटिन्यूअस फोर्स लगाना पड़ रहा था, तभी तो मोशन हो रहा था। लेकिन यहाँ पे तो कंसेप्ट बोलता है कि नहीं, अगर यूनिफॉर्म मोशन में है तो उसको हमें फोर्स लगाने की जरूरत नहीं। जैसे कि सैटेलाइट अगर और अपने ऑर्बिट पे मूव कर रही है तो क्या उसमें इंजन उसकी ऑन करने की जरूरत है? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर हम लोग उसको हंड्रेड किलोमीटर पर सेकंड के, सॉरी दस किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से अगर हम लोग उसको छोड़ देते हैं तो वो दस किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से चलती ही चली जाएगी, उसमें ब्रेक नहीं लगने वाला। तो ऐसा क्यों होता है? ठीक है, ऐसा अर्थ पे होता है, सरफेस पर। अगर सरफेस पे कार मूव कर रही है, साइकिल मूव कर रही है, तो उसमें Friction force लग रहा है, तो वो Friction force के कारण वो ऑब्जेक्ट धीरे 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 स्लो हो जाता है, क्योंकि वो अनबैलेंस्ड फोर्स है। ठीक है, अनबैलेंस्ड फोर्स कैसे हो रहा है?
उस ऑब्जेक्ट में एक पार्टिकुलर वेलोसिटी थी, लेकिन अपोजिट साइड से उसमें एक Friction Force उसमें वर्क कर रहा है, जिसके कारण उस बाईसाइकिल को स्लो कर रहा है, उस कारण उस कार को स्लो कर दे रहा है, ट्रक को, किसी भी चीज को स्लो कर, इसीलिए हमें बार बार उसमें फोर्स लगाना पड़ता है, पैडल करना पड़ता है साइकिल में। वहीं स्पेस में वहां पे Friction Force नहीं है, क्योंकि वहां पे हवा ही नहीं है, वहां पे Friction Force है ही नहीं। एक बार सैटेलाइट को कोई स्पीड दे दिया, 10 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड दे दी, तो फिर वो आप स्पीड दे के भूल जाइए, वो स्पीड पे चलती ही चली जाएगी। हाँ, आपको अगर स्पीड को चेंज करना है तभी आपको फोर्स लगाना पड़ेगा। अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी पे चलाना है तो हमें अनबैलेंस्ड फोर्स लगाने की जरूरत नहीं, नहीं फोर्स ही लगाने की जरूरत नहीं, वो आराम से अपना ऑब्जेक्ट चलते चला जाएगा। ठीक है, तो ये कंसेप्ट आ जाता है। अगर friction नहीं होगा तो हमें यूनिफॉर्म वेलोसिटी में ऑब्जेक्ट है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी में चलती रहेगी। Friction Force होने के कारण ही हमें जो फोर्स है वो लगाना पड़ता है, उसी के कारण ही हमारे सारे, इसका मतलब यही हो गया ना, उसी कारण हमारे जितने भी फ्यूल खर्च हो रहे हैं कार में, अगर एक बार 100 की स्पीड दे दी तो कार चलती चली जाएगी, लेकिन अगर कार का स्पीड में 100 पे करके अगर उसके हम इंजन को बंद कर देते हैं, क्योंकि इंजन फ्यूल्स के कारण जो चल रहा है वो इंजन उसके चक्के पे अपना फोर्स ट्रांसफर कर रहा है, वो फोर्स लगाना बंद कर देगा। अगर 100 के स्पीड में कार चल रही है और इंजन हम बंद कर देते हैं तो कार क्या होगी, धीरे धीरे चल के रुक जाएगी, क्योंकि उसके पहिए पे Friction Force लग रहा है जो कि उसके अपोजिट डायरेक्शन में, उसके लिए धीरे धीरे ब्रेक कर देगी। अगर उसी कार को अगर हम स्पेस में ले जाएं और उसको हम लोग एक पार्टिकुलर स्पीड दे दें तो फिर वो चलते चले जाएगी, क्योंकि वहां पे Friction Force नहीं होता। ठीक है, कोई उसके अपोजिट डायरेक्शन में वर्क नहीं करने वाला, तो जो उसका मोशन है वो उसको मेंटेन करेगा और उस पर चलते चला जाएगा। ठीक है, thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।